बसंत पंचमी के दिन इन चीजों को ले आए घर, किस्मत के बंद दर्वाजे खुलने में नहीं लगेगी देर। हरे कृष्णा रादे रादे दोश्तों, बसंत पंचमी का त्योहार 14 फरवरी को मनाया जाएगा। जोतिस सास्त्र के अनुसार बसंत पंचमी के दिन कुछ चीजें घर पर लाना बहुत शुव माना जाता है। इससे शुव फल की प्राप्ती होती है। हिंदू धरम में साल भर बहुत सारे त्योहार आते हैं। माग महीने की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथी को बसंत पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन मा सरसुती जो विध्या और कला की देवी हैं की पूजा अर्चना की जाती है। कहते हैं उनकी पूजा से विध्या के छेतर में सफलता मिलती है। इस साल बसंत पंचमी 14 फरवरी को मनाई जाएगी। जोते सास्त्र के अनुसार बसंत पंचमी के दिन कुछ चीज़ें घर पर लाना भी बहुत शुब माना जाता है। इने घर लाने से शुब फल की प्रापती होती है। तो आईए जानते हैं कि बसंत पंचमी के दिन किन चीजों को घर में लाना चाहिए मा सरस्वती की फोटो बसंत पंचमी का तियोहार मा सरस्वती को समर्पित है इसलिए इस दिन मा सरस्वती की फोटो या मूर्ती लाना बहुत शुमाना जाता है इस दिन इनकी फोटो और मूर्ती घर पर लाकर पूरे विधी विधान से पूजा करनी चाहिए और पूजा में पीले फूल और मिठाई जड़ाना चाहिए इससे मासरस्ती की क्रपा बनी रहती है मोर पंखी का पौधा बसंत पंचमी के दिन घर में मोर पंखी का पौधा भी लाना चाहिए उससे शुम माना जाता है कहते हैं कि इसे घर में लाने से शुक सान्ती और बुधी का विकास होता है इसे घर की पूर्वदिसा या बच्चों के कम्रे में भी रखा जा सकता है बासुरी या बाध्यंत्र बसंत पंचमी के दिन बासुरी या बाध्यंत्र लाना बहुत शुब होता है कहते हैं जो लोग कला प्रेमी होते हैं उनके लिए कला की कोई वस्तु लाने से शुब फल की प्राप्ती होती है इसे घर लाकर मा के चरणों में अर्पित करने से सफलता प्राप्त होती है शाधी व्याह से जुड़ा हुआ समान जोतिस सास्त के अनुसार बसंत पंचमी के दिन शाधी व्याह से जुड़ा सामान घर लाना भी बहुत शुमाना जाता है साधी के लिए कपड़े, गहने, आदी की खरीदारी करने से सवभाग की प्राप्ती होती है पीले वस्त्र धारण कर लाये पीले फल फूल, बसंत पंचमी के दिन पीले वस्त्र धारण करके पीले फूल घर में लाना शुब होता है इससे मा सरस्वती की करपा हमेशा बनी रहती है तो ये है पांच चीजें जो आप बसंत पंच्मी वाले दिन अपने घर में ला सकते हैं जो भी आप लाना चाहते हैं, वो आप इन पांचो चीज़ों में से ला सकते हैं जोकि बहुत शुब और फल्दाई होती है तो ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपनी फ्रेंड्स फैमिली में जरूर सेयर कीजेगा चैनल पर नियों तो सब्सक्राइब कीजेगा हरे कृष्णा राधे राधे